सब वैसे कैसे जानते का कहाँ कहाँ ना।
तो कुछ खबर वबर मिला, कुछ बातचीत होती है कैसे?
नहीं कुछ फ़ोन सोन कुछ नहीं है।
इसके लेकर
साहब Jaunpur गए रहे डीएम के पास गए रहे बीपी सरोज के पास गए रहे काकसीमा विधायक लगे गए रहे।
इस वक्त हम मौजूद हैं Jaunpur जनपद के machhali shahar इलाके के या बसिरहा गांव है। ये जो हमारे पीछे आप महिलाएं देख रहे हैं, इनके घर के और मुझे लगता है कि चारों लोगों के पति थे जो कमाने के लिए अपनी रोजी रोटी के लिए ये घर से निकलते हैं और गुजरात जाते हैं। गुजरात जाते हैं, इनका काम ये था कि ये लोग मछली पकड़ते थे, किसी ठेकेदार के अंडर में बोट लेकर जाते थे समुद्र में मछली पकड़ने के लिए। लेकिन वो पिछले साल गए थे 2021 में, अब की बार फरवरी के महीने में, इस साल के फरवरी के महीने में उन लोगों को पाकिस्तान की जो पुलिस थी, पाकिस्तान की सेना थी, वो उनको पकड़कर अप, अपने देश में लेकर चली जाती है और अभी तक वो वापस नहीं आ पाए हैं। ये परिवार के लोग हैं, पीड़ित परिवार है। मैं इनसे बातचीत करूंगा आखिर पूरा क्या मामला है। ये भी सुनने में आ रहा है कि उसके कुछ दिन पहले वो लोग एक बार फिर से पकड़े गए थे और 28 महीनों के बाद वो लोग छूटे थे, लेकिन अब की भी तकरीबन 8 से 9 महीने हो गए हैं, अब तक कुछ पता नहीं चल पा रहा है। इन लोगों से मैं बातचीत करूंगा और जानने का प्रयास करूंगा कि आखिर मामला क्या है और अभी तक इस चीज़ पर क्या कुछ कार्रवाई हुई, यहाँ के जो अधिकारी हैं या जो भी है विदेश मंत्रालय, इन सब सारी सारी चीज़ों पर मैं बात करूंगा इन लोगों से बारी बारी। आ, क्या नाम हुआ आपका?
पार्वती।
अच्छा, आपके पति थे जो वहाँ पर गए हुए हैं?
हाँ हमारा आदमी रहें।
अच्छा, कितने पहले गए थे वो कमाने के लिए घर से?
घर से वही का कहते अगस्त में गए रहन हैं और चार फरवरी के पकड़ाए गए हैं।
हम्म। चार फरवरी को पकड़ाने हैं।
हाँ।
अच्छा, कैसे पता चला आपको कि पकड़ ली पाकिस्तान की सेना उनको?
वहाँ से जैसे वायरलेस से बात आई सेठ के पास, सेठ यहर से हमें सब सूचना दिस कि आपको तब ये पुलिस दाखिला का आधार कार्ड प्रधान के पड़माए ते मांगे ते सेठ के दिए गए, सेठ अपन अब चाहे जहाँ की हों दिए हों।
हम्म। अच्छा, उसी उसी टाइम पे आप लोगों ने सब कागजात दे दिया उनको, लेकिन अभी तक 8-9 महीना हो गया, कुछ नहीं कार्रवाई हुई।
हाँ। कुछ नहीं सुना।
बातचीत होती है आप उनके सेठ से?
नहीं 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 कुछ नहीं ना सेठ से नहीं बात होत सेठ से नहीं बात होत ना।
सेठ से भी बातचीत कुछ नहीं होती? हम्म। अच्छा, बच्चे उच्चे कितने हैं आपके?
बस चार लड़की रहीन है, एक एक दुई लड़कियाँ तीन लड़की की शादी कर दी है, दो एक लड़का दो लड़कियाँ एक लड़की बाटी।
हम्म। हम्म।
हाँ।
और कोई कमाने वाने के लिए है आपके परिवार में?
नहीं सब नहीं साहब।
जी, बड़ा सवाल होता है कि 8 महीने से यह परिवार इसी तरीके से अपना गुजर बसर कर रहा है, इनके पास कमाने के लिए कोई है नहीं, रोजी रोटी इनकी कैसे चलेगी, ये बड़ा सवाल होता है प्रशासन के सामने कि आखिर यहाँ का प्रशासन जो है वो क्या कर रहा है और जिस ठेकेदार के अंडर में काम कर रहे थे वो लोग, वो ठेकेदार क्या कर रहा है, बड़ी लापरवाही हो रही है। क्या नाम हुआ आपका?
हीरावती।
आपके भी पति थे ना वो?
हाँ हाँ।
हम्म? सारे लोग साथ में ही गए थे वहाँ पर?
हाँ सा, साथ में है।
हम्म।
हाँ।
आप लोगों को पता चला वहाँ के द्वारा फ़ोन आया कि हाँ।
कैसे मनई आरी बगल के मनई आए फ़ोन किहन तब पता चला कि तब पकड़ा गए तब सब हल्ला जाने सब जानेन तब।
हम्म। हम्म।
हाँ तब आरी बगल पकड़ाने उनकर वह माई है न बोला तो।
हम्म, हम्म। अच्छा। हम्म, हम्म।
हाँ तब वह सब गए तब गए तब सब जान पाए ना जान ना पाते कैसे सोचन कहाँ कमाई गवा है।
हम्म, हम्म।
जब बाहर में नहीं आते तब जानते सब वैसे कैसे जानते का कहाँ कहाँ ना।
तो कुछ खबर वबर मिला, कुछ बातचीत होती है कैसे?
नहीं कुछ फ़ोन सोन कुछ नहीं
हम्म। कहाँ तक गए आप लोग, किसी के पास गए इस चीज़ को लेकर?
तो जहाँ जहाँ सब बताएन वहाँ वहाँ सब गए मर्डर एक डीहे जात गए गए।
साहब साहब सीमा विधायक के पास गए।
विधायक किसी के पास गए थे आप? हम्म।
हाँ सीमा विधायक के पास गए सांसद के लगे गए और निषाद संजय निषाद के पास गए ये सब कहूँ से सुनाई नहीं भई।
हम्म। हम्म।
डी एम के पास जात गए सगरू जात गए कहूँ से सुनाई नहीं होता।
इतने सारे लोगों के पास ये लोग गुहार लगाते हैं अपने परिवार के लिए, अपने परिवार को अपने वतन लाने के लिए, लेकिन कहीं से कोई सुनवाई नहीं हो, होती है। आठ से नौ महीने बीत गए ये बड़ी लापरवाही कहीं ना कहीं है। ये परिवारों के आप समझ सकते हैं इनका दर्द कि किस तरीके से यह परिवार अपना गुजर बसर कर रहा है। इनके परिवार का एक ही सदस्य जो था कमाने के लिए गया था, लेकिन वो है नहीं। अब इनके पास कमाने का जरिया ना तो है और ना खाने का। किसी तरीके से यह परिवार चल रहा है और ये दर दर भटक रहे हैं, गुहार लगा रहे हैं कि हमारा परिवार हमारे बीच आ जाए। क्या नाम हुआ आपका?
साहब हमारा नाम कुसुमा है मेरे पति का नाम लालमन है नंदापुर से वो है।
हम्म।
हमार आदमी गुजरात गरन कमाए मच्छी मारे गए रहन इक्कीस अगस्त गए रहन आठ फरवरी के पकड़ाने न साहब का कैसे हमरे घर के रोज रोटी कमाए वाला ना है साहब जो रहन तौन नहीं रहन एक तीन साल के हमारे पास बच्ची बा। इस समय बहुत गरीबी बा साहब हमसे मांग मांग खाते साहब हम ये सोचते है सरकार हमारे आदमी के छुड़वाए दे साहब बस।
कहाँ कहाँ गई थे आप लोग इसके लेकर?
साहब Jaunpur गए रहे डीएम के पास गए रहे बीपी सरोज के पास गए रहे काकसीमा विधायक लगे गए रहे सब जने के लगे गए रहे क्यों कुछ सहारा नहीं करता है हाँ।
क्या बातचीत हुई उनके पास? आप गए होंगे तो इस विषय को लेकर आपने बातचीत किया होगा, तो क्या कुछ बोले वो लोग?
बस वही कागज़ ले लें साहब और ओकरे आगे कुछ कार्रवाई नहीं होता है।
हम्म।
जब कुछ होए साहब तब पता मिले तब जानी ने।
कितना दिन पहले आप डीएम से मिली थी?
डीएम साहब सुख गए रहे चार तारीख के।
हम्म। उसके पहले कभी डीएम से आप मिली थी?
नहीं साहब नहीं गए रहे।
ना एक दाएँ पहले गया रहत गए रहे।
अच्छा, फरवरी में आपको ये खबर सुनने को मिलती है, उसके कितने दिन बाद आप इन लोगों से, विधायक सांसद से कितने दिन बाद मिलती हैं?
हम एक बार हुए होता इलेक्शन पड़त रहे तब गए रहे फिर चार फरवरी अब गए रहे चार तारीख के।
हम्म।
बस अब तब नहीं गए रहे।
अच्छा, इसमें कितने ऐसे परिवार के लोग हैं? मैंने ये भी सुना कि वो लोग एक बार और पकड़े गए थे और 28 महीने बाद छूटे थे। आपके पति भी थे? हैं?
हाँ साहब।
तो वह अट्ठाईस महीने बाद छूटे थे वो।
हाँ अट्ठाईस महीने के बाद छूटे हैं तीन साल पे।
आ, लेकिन फिर वो लोग वहीं पर चले गए मछली पकड़ने के लिए।
अब का करें साहब वही तो रोजी रोटी रही मतलब अब का कही जाए।
हम्म।
बहुत मना की नहीं पहन।
कैसे छूटे थे? अच्छा, उस टाइम पे कैसे छूटे थे अट्ठाईस महीने बाद?
बस यही यही आप ही लोग सब साल मदद किए रहत गए रहत तभी छूटा रहे। बस यही से यही से उठा से मैं।
अच्छा, उस समय भी आप लोग सांसद विधायक के पास गए थे?
नहीं वहाँ पास तो नहीं गए रहे हम यहाँ दाएँ हम सबे जब से पकड़ान है तब से दौड़त ही तब से सब सरकार लगे जात ही है। वहाँ दाएँ तो नहीं कहूँ जानकारी रही नहीं गए आप लगे गया रहत गए रहे बस। आ यहाँ दाएँ तो हम सब सब जे जहाँ बताए कि इनके लगे जाए यहाँ तोहार सब सुनाई होए। उनके उनके लगे हम सबे ऋण कर्जा काढ़ काढ़ भाड़ा किराया लगाए लगाए गया हाथ गए साहेब।
लेकिन सुनवाई नहीं हो रही।
कोई नहीं।
बड़ी लापरवाही है कहीं ना कहीं। आप समझ सकते हैं इनका दर्द कि ये भटक रही है दर दर लोगों के पास, जो भी लोग इनको बता रहे कि आप उनके पास जाइए तो शायद आपकी कुछ मदद हो सकती है। ये लोग उनके पास जाते हैं लेकिन आश्वासन मिलता है और उसके अलावा कुछ नहीं। ये लोग इसी तरीके से भटक रहे हैं। क्या नाम हुआ आपका?
अनीता देवी।
हम्म।
हमारे पति का नाम सुरेश बिंद है। मछली मारने पेट के लिए गए लेकिन मेरे बड़े बड़े बच्चे हो गए पढ़े लिखे बड़ी समस्या होत खाने पीने को नहीं कैसे खिलाई पिलाई। हमारे पास खेती बाड़ी कुछ नहीं। तो आप कमाइए धमाइए नहीं रहन तो आप कैसे खर्चा बर्चा चलाई कैसे दाल नून खिलाई नहीं। बहुत समस्या होता कौनो आधा उथा नहीं ने।
हम्म। बच्चे बच्चे कितने हैं?
बच्चे एक दस साल में पढ़त लड़की है एक बारह साल के हो जात हैं लड़के लेकिन उनका फीस उथा लिए फीस मांगत हैं लौटा हैं लड़के बैठ के घरे कहाँ से करी।
और कोई परिवार में है कमाने वाने के लिए?
कोई नहीं।
अ, मतलब आप लोग साथ में गए हुए थे, जहाँ जहाँ पर गए आप लोग सारे लोग साथ?
हाँ जहाँ जहाँ गए चारों जने साथ में आठ लोग रहन सब गए हैं ना।
हम्म। क्या हाँ। हम्म। क्या बातचीत हुई उसको लेकर?
बातचीत कुछ ना सिर्फ आधार कार्ड फोटो लियन बस रख लेन कोई जवाब हमें सबको नहीं दिहन ना।
हम्म। अच्छा, मतलब आप लोगों से पेपर लिए और सब रख लिए और कुछ कुछ जवाब नहीं दिए वो लोग?
हाँ रख लियन कुछ नहीं जवाब नहीं दिए।
हम्म।
हम सब हाथ बिनती जैसे सरकार के हमारे सब परिवार छुड़ाए नहीं बस हमारे सबके देखें भाल नहीं अपन परिवार खिलावे जिलावे लेकिन कोई सुनाई नहीं।
अ, ये इन परिवारों का दर्द है, आप समझ सकते हैं कि जिनका परिवार आठ महीने से पाकिस्तान की गिरफ्त में है, पाकिस्तान के अंदर में अंडर में है और अभी तक कुछ कार्रवाई नहीं हो पाई है। यहाँ की जो सरकार है और जो भी विधायक हैं, सांसद हैं, ये लोग सारे लोगों के पास जाते हैं गुहार लगाने के लिए, उनसे मदद के लिए, लेकिन अभी तक इनकी कुछ मदद नहीं हो पाई है। और इसी गांव के एक चाचा जो उन लोगों के साथ गए हुए थे गुजरात में, उनसे भी मैं बातचीत करना चाहूँगा। चाचा आइए आप थोड़ा इधर। ये चाचा हैं, ये भी गए हुए थे उन लोगों के साथ मछली का व्यवसाय जिस ठेकेदार के अंडर में थे, ये लोग भी बोट पर मछली पकड़ने जाते थे। क्या नाम हुआ चाचा आपका?
सोहन लाल।
आप लोगों के साथ ही आपके गांव के लोग गए थे?
हाँ वो साल हम नहीं गए रहे अब ऐसो गए रहे समझा कि अगले बगल बीस किलोमीटर पहले पकड़ ले जाथन खींच ले।
बीस किलोमीटर जब हिंदुस्तान के बॉर्डर से वो पकड़ ले जाते हैं।
हाँ ले जाथन।
आप साथ में थे, आप दूसरी बोट पर थे?
दो हाँ दूसरे बोट पे।
हम्म। कितने लोगों को पकड़ कर ले गए हैं आपके गांव से?
यहाँ से यह समझो यह टाइम दो टाइम दो जने के नंदापुर के दो जने के बदलापुर के दो जने के रामनगर घघरिया के एक जने के और एक जने हंसिया का है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इतना आदमी के इतना जने के संगे ले गए हैं।
हम्म, हम्म। अच्छा, जब पिछली बार ये लोग गए हुए थे, अट्ठाईस महीने बाद छूटे थे, तो आ, क्या मतलब उसी बॉर्डर से जहाँ बीस किलोमीटर अंदर आकर वो लोग पकड़ ले गए थे?
नहीं ऐसा पहली बार है।
हाँ वहीं से पकड़बई करत हन बीस किलोमीटर तक रहबा तब वो खींच ले।
तब जब इन लोगों को पता था कि बीस किलोमीटर के अंदर भी आकर वो पकड़ लेते थे, फिर कहीं ना कहीं लापरवाही की ये लोग। एक बार पकड़े जा चुके थे, अट्ठाईस महीने बाद छूटे थे।
और ज़मीन थोड़ा समथर बा एक नाते किनारा जात हन और उन्होंने है समझो वो लोग पकड़ ले हैं। हाँ।
हम्म, हम्म।
कहीं ना कहीं देखिए पाकिस्तान जो है एक ऐसा देश है, भिखमंगा कहें उसको, उसके खाने के लिए खुद नहीं है और वह हिंदुस्तान के लोगों को पकड़ कर ले जा रहा है अपने यहाँ खिलाने के लिए। बीस किलोमीटर इनके मुताबिक, अब पता नहीं क्या मामला वहाँ पर हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बॉर्डर का, कि ये लोग कह रहे हैं कि बीस किलोमीटर के अंदर आते हैं वो लोग और उनको पकड़ कर लेकर चले जाते हैं। अब अच्छा, एक चाचा, जब वो लोग छूट कर आए हुए थे, चाची आपके घर के थे ना, जब छूट कर आए थे क्या कुछ बताए थे? पाकिस्तान उनको अट्ठाईस महीने रखा था, किस स्थिति में उनको रखा था, क्या कुछ बताए थे वो लोग?
साहब रखे कहे रहन खाने पीने के लिए तकलीफ़ तो देते ही रहन साहब। यही बताओ तो कहत रहन कि खाए पिए के तो तकलीफ़ पड़ते नहीं।
दो रोटी देत हैं दो रोटी संझा दो रोटी सवेरे।
दो रोटी कहाँ देत रहन संझा दो रोटी सवेरे देत रहन। बस यही बतावत रहन खाने हाँ काम करवावत रहन साहब।
काम वाम भी करवाते थे क्या कुछ?
बस यही वहाँ मिस्त्री वही बतावत कहत रहन।
काम भी करवाते थे, दो रोटी खाने को देते थे। वजह यही है कि उनके पास खुद खाने के लिए नहीं तो खाने का कहाँ से देंगे दूसरों को। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह होता है कि यहाँ के जो प्रशासन, हिंदुस्तान की सरकार है और यहाँ के जो क्षेत्रीय प्रतिनिधि हैं, जनप्रतिनिधि हैं, उनका भी कहीं ना कहीं ये दायित्व होता है कि वो अपने क्षेत्र में अगर अपने विधानसभा, लोकसभा में ऐसा कुछ होता है तो उनका ये दायित्व बनता है कि इन लोगों की मदद होनी चाहिए और जिनके भी परिवार के लोग दूसरे वतन में पाकिस्तान में हैं उनको कम से कम अपने वतन में लाना चाहिए। मैं यही चाहूँगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर ज़रूर करिएगा।
आठ लोग हैं।
आपके गांव से आठ लोग हैं?
आठ लोग कुल जने ओहरो को लेके एहरो को लेके आठ जने हैं।
जैसे बोटिया में जितना जन रहे आठ लोग आठ।
हम्म, हम्म। अच्छा, बो, उस बोट में आठ लोग थे?
हाँ आठ लोग रहो हाँ आठ लोग रहे।
हाँ? अच्छा, सारे लोग इधर के ही थे कि
नहीं चार दो दो जने यहाँ गाँव खान दो जने नंदापुरा खान और एक जने बस ओथा खान हंसिया खान एक जने सूर्यावा।
अच्छा, मतलब वो आठों लोग इधर आसपास के ही थे?
हाँ आस पास खान रिश्तेदार हैं वो सब। अब नहीं नान टंडल अपन कहन सबके लियाई के गए अब दो ठो हमारे घर के तीन आदमी हमारा आदमी है हमारे दो ठो बहने हैं और उनका रिश्तेदार हैं इनकर आदमी हैं उनकर आदमी हैं।
अच्छा, आपके आदमी के अलावा आपके दो भांजे भी हैं, उन वो उन लोगों को भी पकड़े हैं?
हाँ हाँ भाई वो वो भी पकड़े हैं वो उसी बोर्ड में। हाँ।
इस आसपास के तकरीबन आठ लोगों को पाकिस्तान ने अपने गिरफ्त में लिया है। कहीं ना कहीं मछली पकड़ने के लिए वो लोग जाते हैं, लेकिन जो भी कुछ हुआ, लेकिन अब बड़ी चीज़ ये होती है कि आखिर ये बड़ा सवाल है कि आखिर क्या कुछ प्रशासन कर रही है। आठ से नौ महीने का मामला ये हो चुका है, लेकिन अभी तक आ, हिंदुस्तान सरकार क्या कर रही है। इन लोगों को कम से कम उनका दायित्व तो होता है कि इन लोगों को अपने वतन में लाएं। और वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, जिससे कि मैं चाहूँगा कि ये वीडियो ऐसे जिम्मेदार लोगों के पास पहुँचे जिनको कुछ ये नज़र आए कि हाँ वाकई में इनके पास इनके पास जो दर्द है, खाने पीने की समस्या है, किस तरीके से ये लोग अपना ज़िंदगी गुजार रहे हैं, ये बड़ा सवाल होता है। इसलिए वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। और यहाँ के जो विधायक हैं, सांसद हैं, उनसे भी हमारा यही निवेदन रहेगा कि आप लोग इस चीज़ पर काम करें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। जय हिंद।